हेलो शैडो फैमिली, तो कैसे हैं आप सभी। आई होप आप सभी अच्छे होंगे और आप लोग हमेशा अच्छे रहो। तो आज हम देखेंगे अपना Trade Recap एसएमसी की स्ट्रेटेजी से हम फॉलो करेंगे कि एसएमसी की स्ट्रेटेजी में हम किस तरीके से ट्रेड लेते हैं। तो ये गोल्ड का हमारा प्रीवियस वीक का है। इस स्ट्रेटेजी को पहले बताने से पहले हम क्लियर करते हैं कुछ लोगों के जो डाउट्स थे, लाइक उनका डाउट्स इंड्यूसमेंट एंड liquidity में सबसे ज़्यादा डाउट्स आ रहे थे। तो अभी इसी में मैं आपको liquidity भी दिखाऊंगा कि liquidity को हम किस तरीके से देखते हैं एंड मार्केट में हम इंड्यूसमेंट को किस लेवल पे फाइंड आउट करते हैं। तो आप देख सकते हो फर्स्ट इंटरनल लो, जब भी मैं आपको बोलता हूँ इसका मतलब फर्स्ट इंटरनल लो, जो भी पहला लो होगा, लाइक ये आप लोगों का इस लेवल पे हाई था, तो इस हाई से पहला जो भी लो होगा, लाइक यहाँ होता या यहाँ होता, वो आपका क्या होता है, इंड्यूसमेंट होता है। एंड कुछ लोगों का इस तरीके से कंफ्यूजिंग है, लाइक ये पुल आया, उस पुल को ब्रेक किया सिंगल लेग में अगर देखेंगे तो क्या हम ये इंड्यूसमेंट लेंगे या हम ये इंड्यूसमेंट लेंगे। तो इसमें देखो इस इंड्यूसमेंट से आपका हाई कंफर्म हो जाएगा एंड बोथ आर इंड्यूसमेंट. ये इंड्यूसमेंट लेगा, आपका हाई कंफर्म है, आप यहाँ भी ट्रेड ले सकते हो रिस्की सेटअप। एंड अगेन फिर ये आपका मेजर इंड्यूसमेंट में आ जाएगा एंड then आप यहाँ पे भी अगेन क्या कर सकते हो, आप ट्रेड ले सकते हो। बहुत सिनेरियो आपका हो सकता है, ठीक है। तो चलो ये हम बात करते हैं अपना इसमें स्ट्रेटेजी की, एसएमसी स्ट्रेटेजी पे हम किस तरीके से वर्क करते हैं। ओके, मार्केट ने इंड्यूसमेंट लिया, लो कंफर्म था, लो को ब्रेक किया, break of structure confirm हुआ एंड अब हम वेट कर रहे हैं ट्रेड के लिए। तो ट्रेड आपको पता है जब तक मार्केट हमारा इंड्यूसमेंट नहीं लेता तब तक हम लोग अपनी ट्रेड नहीं लेते हैं विदाउट इंड्यूसमेंट। तो फिलहाल अभी हम वेट करते हैं एंड आपको जैसे पहले भी बताया है, इंड्यूसमेंट हमारी liquidity होती है। ओके, विदाउट liquidity हम एसएमसी में ट्रेड नहीं करते हैं। तो चलो अभी वेट करते हैं इंड्यूसमेंट मार्केट एक बार हमारा इंड्यूसमेंट ले, देन उसके बाद हम क्या करेंगे, अपना इसमें ट्रेड लेंगे। तो लाइक आप देख सकते हो ये हमारा यहाँ पे था इंड्यूसमेंट इस लेवल पर। मार्केट अगर ये इंड्यूसमेंट लेगा तो हमारा पहले क्या क्लियर होगा, low, and after low clear होने के बाद हमारे पास लेवल्स देखेंगे हम अपने Trading के लिए। तो अभी फिलहाल हम देखते हैं जो मार्केट है, मार्केट का बिहेव किस तरीके से है। तो लाइक अभी देखते हैं। ओके ओके, तो लाइक अब इंड्यूसमेंट का हमारा ये वाला है। बहुत से लोगों को ये इंड्यूसमेंट लग रहा होगा बट ये आपके इंड्यूसमेंट नहीं है, ये गलत है। आप इधर चेक करोगे तो ये एक सिंगल रेड बिग कैंडल है, आपकी मोमेंटम कैंडल, एक बड़ी सी कैंडल है। ये सारे पुल बैक्स इसके इनसाइड है। अगर आप इधर ध्यान से चेक करोगे तो सब कुछ इसका क्या है, ये आपके इनसाइड है। यहाँ पे किसी ने भी इसके लो को यहाँ पे ब्रेक नहीं किया था, लो ब्रेक सिर्फ इस कैंडल ने किया था। तो लाइक मार्केट डायरेक्टली आपको नीचे आए, ये कोई भी पुल बैक में आपका अकाउंट नहीं होगा। एंड जिसने ये इंड्यूसमेंट लिया उसका प्रॉपरली स्ट्रक्चर यहाँ पे गलत हो जाएगा, बिकॉज वो ये लो कंफर्म कर देगा। एंड जब मार्केट इस लो को ब्रेक करेगा, लाइक अगर हम आगे देखते हैं, ओके, जैसे ये लो ब्रेक हुआ तो उसका यहाँ पे क्या कंफर्म हो जाएगा, break of structure, जिससे उसका स्ट्रक्चर मैपिंग प्रॉपरली गलत हो जाएगी। एंड जो ट्रेड लेवल्स होंगे वो ऑटोमेटिक क्या हो जाएगी, उसकी प्रॉपर तरीके से गलत हो जाएगी। होप आप लोगों को समझ आ रहा हो मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूँ। अगर आपने एक स्ट्रक्चर मैपिंग में गलती कर दी, हल्की सी भी आपकी स्ट्रक्चर मैपिंग में गलती है, तो आपका सारा का सारा लेवल्स गलत हो जाएंगे एंड आप कभी भी ट्रेड में प्रॉफिट नहीं कर पाओगे। इसलिए हमेशा जब भी आपको एसएमसी सीखनी है तो सबसे पहले आपको पुल बैक आइडेंटिफाई करना आना जरूरी है। बाकी चीज़ें सब बाद में, सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी होता है वो होता है हमारे लिए पुल बैक। अगर पुल बैक मार्केट आप लोगों को प्रॉपरली ले रहा है और आप लोगों को प्रॉपर ड्रॉ करना आ रहा है, आप इनसाइड नहीं चेक कर रहे हो, तो आप बिल्कुल सही हो। ओके, जो मेन बात है वो है हमारे लिए कि मार्केट क्या करें, प्रॉपर से जो आपका पुल बैक है जो आपने ड्रॉ किया उसको ले, वो एक liquidity होती है। लाइक अभी हम चेक करते हैं। ओके, अभी इंड्यूसमेंट फिलहाल वही लेवल है आपको। ओके, तो मार्केट ने क्या करा, इस लेवल पे आप लोगों का इंड्यूसमेंट ले लिया। अब इंड्यूसमेंट मार्केट ने ले लिया तो आपके सिंपल सा क्या हो गया, आपके पास लो पॉइंट कंफर्म हो गया। सबसे लोएस्ट पॉइंट ये था, इसको भी ले सकते हो, बट ये लोएस्ट पॉइंट नहीं है, सबसे लोएस्ट पॉइंट आपका ये है। तो इधर हम अपना लो लेंगे, ठीक, क्योंकि अगर आप देखोगे तो ये कुछ इस तरीके से ऊपर की तरफ लाइन है, डायरेक्ट हम लेंगे तो ये सबसे लोएस्ट पॉइंट आपका ये वाला है, जिस करके हमारा ये लो ये हाई, हमारे पास हाई एंड लो अब अवेलेबल है। अब बात करते हैं इस एसएमसी स्ट्रेटेजी में हम ट्रेड कहाँ ले सकते हैं। तो देखो, ट्रेड लेने के दो लेवल होते हैं, एक डिसीजनल ऑर्डर ब्लॉक होता है, एक एक्सट्रीम ऑर्डर ब्लॉक होता है। लाइक अगर आप डिसीजनल ऑर्डर ब्लॉक की बात करोगे तो डिसीजनल ऑर्डर ब्लॉक हमारा सिर्फ इंड्यूसमेंट से ऊपर होता है, एंड एक्सट्रीम होता है जो हमारा हाईएस्ट पॉइंट होता है, या अगर मार्केट डाउन ट्रेंड में तो उसका जो लोएस्ट पॉइंट होता है, ओके, तो उधर हमारा एक्सट्रीम ऑर्डर ब्लॉक होता है। एंड अगर बात करें एक्सट्रीम एंड डिसीजनल, तो जो पावरफुल ऑर्डर ब्लॉक होता है वो एक्सट्रीम होता है, क्योंकि एक्सट्रीम सप्लाई आपकी एक्सट्रीम है compare than decisional order block, वो आपकी पावरफुल सप्लाई रहेगी। और इंड्यूसमेंट से ऊपर जस्ट यहाँ पे हमने चेक करा तो अगर हम इधर देखेंगे तो यहाँ पे क्या है, ये वाला लेवल हमारे पास बचा हुआ था, ये वाला लेवल क्या था हमारे पास बचा हुआ था जस्ट इंड्यूसमेंट से ऊपर, कि हमें क्या करना है यहाँ पे सेलिंग देखनी है। क्योंकि देखो अगर आप देखोगे लाइक ये वाला इनसाइड है हमारे पास, सिर्फ ये वाली ही कैंडल बची हुई थी, जो हमारा क्या था, डिसीजनल ऑर्डर ब्लॉक, इसको बोलते हैं हम डिसीजनल ऑर्डर ब्लॉक। जब इस ऑर्डर ब्लॉक में मार्केट आता है तो हम क्या आइडेंटिफाई करते हैं, लाइक जैसे ही मार्केट इस ऑर्डर ब्लॉक में आया, हम लोअर टाइम फ्रेम में शिफ्ट होते हैं एंड इसकी जो प्रोबेबिलिटी होती है फिफ्टी फिफ्टी रहती है। तो यहाँ से कई बार मार्केट आपको टारगेट भी आपका देके जाता है एंड कई बार मार्केट क्या करता है, आपको टारगेट नहीं देता है। ये आपका मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इसे डिसीजनल ऑर्डर ब्लॉक। तो ये था हमारा डिसीजनल ऑर्डर ब्लॉक, ये पीओआई जो भी आपको सही लगता है, पीओआई पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट, या आप ऑर्डर ब्लॉक भी बोल सकते हो। एंड एक्सट्रीम की बात करें तो एक्सट्रीम में हम अबव साइड देखते हैं। ओके, तो ये एक जोन दिख रहा है। ओके, ये यहाँ पे मिटिगेट हो चुका है ऑलरेडी। ये वाला जोन आपका यहाँ पे क्या हो चुका है, मिटिगेट हो चुका है लाइक। एंड एक बार अगर जोन मिटिगेट हो गया तो किसी काम का नहीं है। एंड नेक्स्ट साइड हम चेक करेंगे, मिटिगेट मिटिगेट सब कुछ मिटिगेट है इधर। देन ये लैग है। ओके, इस लैग में हमारे पास ये बची हुई है हमारे पास सप्लाई, एक्सट्रीम सप्लाई। तो ये हमारे पॉइंट्स हैं। एंड एक चीज याद रखना है, अगर आपका ऊपर टॉप में या अगर डाउन ट्रेंड में मार्केट है तो बॉटम में, अगर टॉप या बॉटम में आपके पास अनमिटिगेट लेवल बचा हुआ है और आप इस तरीके से नीचे ले रहे हो तो आप ट्रैप हो जाओगे, वो लेवल्स आपका प्रॉपरली गलत हो जाएंगे। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। ये एक्सट्रीम पीआई है, ये डिसीजनल हमारी पीआई है। एंड लाइक आप देख सकते हो मार्केट क्या कर रहा है, यहाँ से प्रॉपरली हमारा कुछ इस तरीके से यहाँ से आया है प्रॉपर, इनकी liquidity भी हंट करी है मार्केट मेकर्स ने। ओके, तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, सेल की उम्मीद कर सकते हैं। बट आप देख सकते हो जो प्रीवियस का डिमांड है मार्केट उसके डिमांड में भी आ रहा है, और जो ट्रेंड लाइन है support become resistance, resistance become support, तो उसका सपोर्ट भी ले रहा है। ओके, तो फिलहाल हम पहले इसमें लोअर टाइम फ्रेम में शिफ्ट हो जाते हैं। तो लोअर टाइम फ्रेम जैसा हमारा हायर टाइम फ्रेम 15 मिनट है तो हम 1 मिनट में देखेंगे। ओके, तो 1 मिनट में देखने के बाद सबसे पहले हम इधर आगे प्रीवियस में देखेंगे अपना अनमिटिगेट ऑर्डर ब्लॉक। लाइक आप देख सकते हो हमारे पास अनमिटिगेट ऑर्डर ब्लॉक कहाँ है। ओके, ये भी मिटिगेट है। अब अप साइड सब कुछ आपका क्या हो चुका है, मिटिगेट हो चुका है, ऊपर कुछ भी नहीं बचा है। जस्ट आपके पास यही लेवल है, यहाँ से आप क्या कर सकते हो, डायरेक्ट एंट्री ले सकते हो। लाइक मार्केट आपकी इस डायरेक्ट एंट्री लेवल में आया, आपकी एंट्री ट्रिगर हुई और आप देखते हैं अभी मार्केट क्या करता है। एंड चेंज ऑफ करेक्टर हमारी बात करें तो हमारा जो चेंज ऑफ करेक्टर होगा वो कहाँ होगा और किस तरीके से होगा, तो आपको पता है लाइक जैसे ही मार्केट आपका क्या करता है इंड्यूसमेंट के बाद वाले जोन में लाइक मार्केट आता है, ठीक है, जैसे ही मार्केट आपके इंड्यूसमेंट लेने के बाद आपके जोन में ट्रिगर होता है, देन आपको सिंपल उसमें देखना है जो भी आपका जोन में आने के बाद फर्स्ट इंटरनल होगा, जो भी वो आपको इसमें कोई वैसा नहीं करना कि फर्स्ट लो होगा वो इंड्यूसमेंट होगा, ठीक है। लाइक वो क्या होगा आपके लिए प्रॉपर रॉन्ग है, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। वो क्या हो जाएगा आपके लिए रॉन्ग लेवल क्रिएट हो जाएगा, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो डायरेक्ट एंट्री तो आपने ले ली, यहाँ पे आपकी डायरेक्ट एंट्री लग गई इस वाले लेवल पे। सेकंड एससीओ भी यहाँ पे क्रिएट नहीं हुआ, तो अभी हम इधर देखेंगे तो मार्केट ने क्या बिहेव किया है, स्टॉप लॉस हंट हुआ है। डिसीजनल ऑर्डर ब्लॉक का हमारा यहाँ पे सिंपल सा स्टॉप लॉस हंट हो गया है। डायरेक्ट एंट्री में हम क्या हो चुके हैं, बाहर हो चुके हैं एंड हमारा क्या हो चुका है यहाँ पे स्टॉप लॉस यहाँ पे इजीली हंट हो गया है। बिकॉज अगर हम यहाँ पे बात करें लिक्विडिटी प्रॉपर हंट हुई है, फिर भी हमारा ऐसे लगा है बिकॉज ये डिसीजनल ऑर्डर ब्लॉक वालों को ट्रैप करने के लिए था। सेल साइड लिक्विडिटी हमारी हंट हो चुकी है। एंड अभी बात करें एक्सट्रीम जोन हमारा ये बचा हुआ है। एंड एक्सट्रीम जोन को अगर हम देखते हैं मार्केट जब इसे टैप करेगा तो लाइक अभी हम चेक कर लेते हैं। ओके, एक्सट्रीम जोन के काफी क्लोज मार्केट आ चुका है, तो चलो इसको हम रिफाइन कर लेते हैं। वापस वन मिनट में जाके मार्केट को क्या कर लेते हैं, हम रिफाइन कर लेते हैं कि जो वन मिनट में है हमारे पास रिफाइन एंट्रीज किधर है। लाइक आप देखोगे पहले हमें हमेशा टॉप में से आपको नहीं याद रखना है, टॉप पे से आपको ड्रॉ करते हुए आना है। देन आप देख सकते हो टॉप पे आपके पास क्या है, ऑलरेडी मिटिगेट है, तो ये आपको यहाँ से यहाँ क्या बना है, जोन बना है। तो इस जोन को चाहे आप छोटा कर लो या बड़ा कर लो, ये आपका रिफाइन जोन है, आपको यहाँ पे डायरेक्ट एंट्री लेनी है। अगर आप लाइव मार्केट को देख रहे हो तो आप कंफर्मेशन के साथ ले सकते हो। एंड इधर हम ज़्यादातर क्या करते हैं, अपनी डायरेक्ट ही एंट्री लेते हैं जब मार्केट हमारे जोन में आता है। फिलहाल अभी मार्केट इसे टच करेगा तो हम वेट करेंगे कि मार्केट क्या करे। चेंज ऑफ करेक्टर वाली एंट्री जब मार्केट ड्रॉ करेगा तो फिलहाल अभी हम वेट करते हैं कि मार्केट क्या करे, हमारा at least one time change of character जो भी हम एंट्रीज फाइंड आउट करते हैं वो देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम बात करते हैं इधर, ओके, हमारी एंट्री भी ट्रिगर हो चुकी है, डायरेक्ट एंट्री यहाँ से क्या हो चुकी है, हमारी डायरेक्ट एंट्री ट्रिगर हो चुकी है। ये हमारा यहाँ पे स्टॉप लॉस सोलह पॉइंट्स का एंड टारगेट हम क्या करते हैं, अपना लो लेते हैं, बट हम क्या करेंगे unmitigate order block, order block to order block चलेंगे, ठीक है। बट इसका जो लोएस्ट पॉइंट होता है वो होता है हमारा टारगेट, लाइक ये होता है हमारा टारगेट कुछ इस तरीके से। फिलहाल अभी हम देखते हैं मार्केट का चेंज ऑफ कैरेक्टर पॉइंट ये है। अभी देखते हैं मार्केट क्या मूव करता है। एंड अगर आप इधर एक और चीज नोटिस करोगे लाइक, तो ये जो कैंडल है हमारी, ये वाली, ये कैंडल क्या है हमारा एससीओबी, ये कैंडल क्या है हमारी एससीओबी कैंडल है। लाइक आपको पता है हाईएस्ट कैंडल स्वीप हुई है, नेक्स्ट कैंडल ने क्लोजिंग दी है। तो यहाँ पे भी हम क्या करते हैं, अपना पेंडिंग ऑर्डर्स लगाते हैं। तो फिलहाल वेट करते हैं मार्केट इसमें आए तो हम देखते हैं अभी।
ओके, लाइक इधर क्या हो चुका है अब हमारा चेंज ऑफ कैरेक्टर। बहुत से लोगों का यही था कि हम लोअर टाइम फ्रेम में आपको नहीं दिखाते, तो मैं आपको दिखा रहा हूँ। एंड लोअर टाइम फ्रेम में विक से भी हमारा चेंज ऑफ कैरेक्टर होता है। And higher time frame and lower time frame की अगर हम बात करें तो इनमें यही डिफरेंस है, बाकी कुछ भी डिफरेंस नहीं है, बाकी सब आपका सेम है। बट डिफरेंस क्या है, लोअर टाइम फ्रेम में अगर विक से भी ब्रेक हो रहा है तो वो आपका break of structure and change of character होता है। But as a higher time frame अगर आप देख रहे हो तो उसमें आपको कैंडल की क्लोजिंग काफ़ी ज़्यादा मैटर करती है। तो फिलहाल अगर हम यहाँ पे बात करें जो मार्केट है, मार्केट किस तरीके से मूव कर रहा है, तो आपका चेंज ऑफ करेक्टर हो चुका है। आफ्टर चेंज ऑफ करेक्टर अभी इसका इंड्यूसमेंट कहाँ है, एंट्रीज को भी हम फॉलो करेंगे हमारा। तो first internal pull back act like your inducement. तो ये हमारा फर्स्ट इंटरनल हाई था, ये हमारा इंड्यूसमेंट था। एंड ये एस सी ओ बी भी है एंड आपका ऑर्डर ब्लॉक भी है, दोनों ये आपका है एस सी ओ बी भी एंड ऑर्डर ब्लॉक भी। फिलहाल अभी हम देखते हैं मार्केट क्या करता है। लाइक मार्केट ने क्या करा, आपका इंड्यूसमेंट यहाँ पे ले लिया है। इंड्यूसमेंट लेने के बाद हम वेट कर रहे थे कि मार्केट हमारा क्या है, इस ऑर्डर ब्लॉक में एटलीस्ट आए। तो फिलहाल अभी हम देखते हैं मार्केट क्या मूव करता है। ओके, मार्केट ने क्या करा, इंड्यूसमेंट लेने के बाद जो ये लो कंफर्म हुआ था उस लो को क्या करा मार्केट ने यहाँ पे ब्रेक कर दिया है। ये इसका ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो चुका है। And after break of structure market क्या करे, एक बार इंड्यूसमेंट ले। फिलहाल हमारा मार्केट ने क्या करा, इंड्यूसमेंट यहाँ पर ले लिया है, ये वाला इंड्यूसमेंट ले लिया। और ये हमारे पास क्या था, जोन था। एंड ये तो आपको पता ऑब्वियसली हमारा क्या होगा, एस एम टी होगा, कोई डिसीजन ना लिए, बिकॉज जस्ट इसके ऊपर ही ये हमारा है। एंड ये क्या होगा ना, हमारा liquidity होगी, सेल साइड liquidity. तो यहाँ पे आप इस बॉक्स के अंदर लिख सकते हो sell side liquidity, because just इसके ऊपर हमारा एस सी ओ बी भी बचा हुआ है एंड प्रीवियस स्ट्रक्चर का जो एक्सट्रीम होता है वो लेवल हमारा बचा हुआ है। तो शायद इसका स्टॉप लॉस हंट होने के ज़्यादा चांसेस है। लाइक मैं इधर कोई ट्रेड करने का रिस्क नहीं लेता, एंड अगर रिस्क लेता भी लाइक तो मेरा स्टॉप लॉस इसके ऊपर इस तरीके से होता, बट फिलहाल मैं सिर्फ एंट्री अपनी इसी लेवल पे ट्रिगर करता, लाइक इस तरीके से। एंड सेफर स्टॉप लॉस तो हमारा यही रहेगा गाइस। एंड अगर आप गोल्ड में चार पाँच पिप का स्टॉप लॉस ले रहे हो तो आपका ऑब्वियसली बात है आपका क्या हो गया वहाँ पे एस एल हंट होना ही है, बिकॉज वहाँ का स्प्रेड कमीशन सब आपको देखना पड़ता है। एंड गोल्ड में स्प्रेड जैसे कि आपको पता है जीरो नहीं होता है, जीरो होता है तो उनका कमीशन हाई होता है, तो उस हिसाब से हमें देखना पड़ता है। फिलहाल अभी हम देखते हैं मार्केट क्या मूव यहाँ पे करता है। लाइक ओके, पहले आपको रिजेक्शन दिखाया, देन उसके बाद मार्केट ने क्या करा, आपको यहाँ पे स्टॉप लॉस उड़ा दिया है। तो ये आपके लिए एक ट्रैप था, बिकॉज जस्ट उसके ऊपर अगर आपके पास जोन है और आप वहाँ पे ट्रेड करने की कोशिश करोगे तो ऑब्वियसली बात है आपका क्या होगा, वहाँ पे स्टॉप लॉस हंट होगा। एंड ये आपके लिए कोई भी डिसीजनल ऑर्डर ब्लॉक नहीं था, ये जस्ट आपके लिए एसएमटी था। वाई ये एसएमटी क्यों है? बिकॉज ये तो इंड्यूसमेंट से ऊपर भी है। ये एसएमटी इसलिए था क्योंकि जस्ट इसके ऊपर इसका एक्सट्रीम ऑर्डर ब्लॉक था। एंड ये हमारा लिक्विडिटी बॉक्स क्यों था? बिकॉज इसके ऊपर ही जस्ट हमारा प्रीवियस का एक्सट्रीम एससीओबी भी एंड इसका जो प्रीवियस स्ट्रक्चर का जोन था वो भी हमारे पास अवेलेबल था। तो लाइक इस तरीके से मार्केट ने कुछ यहाँ पे बिहेव किया था एंड हमारी एंट्रीज यहाँ पे लग चुकी है एंड और कोई एंट्री हमारी यहाँ पे नहीं बनती है फिलहाल। अगर हम अब इधर आगे जाके देखते हैं लाइक मार्केट क्या करता है, इसको प्ले कर लेते हैं हम। ओके, अगेन आपका क्या करा मार्केट ने, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर यहाँ पे कर दिया। आफ्टर ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर ये आपका इंड्यूसमेंट था, यहाँ पे अगेन ये लेवल पे हमारा क्या था, यहाँ पे इंड्यूसमेंट था। मार्केट ये इंड्यूसमेंट लेगा तो जस्ट उसके ऊपर जो ऑर्डर ब्लॉक्स होंगे, लाइक एक ऑर्डर ब्लॉक ये एंड एक ये, तो ये स्ट्रॉन्ग है, ये आपका लिक्विडिटी बॉक्स रहेगा। तो यहाँ से हम सेलिंग के लिए एंट्री ले सकते हैं like again, but stop loss safer यही है। एंड इसके ऊपर लगाओगे आप तो आप देख लो कितने पिप्स का हमारा ये स्टॉप लॉस है, सात पिप का हमारा ये स्टॉप लॉस है। फिलहाल अभी हम देखते हैं मार्केट इस बॉक्स में आएगा। ओके, मार्केट बॉक्स में आया और आने के बाद क्या करता है, like rejection, okay stop loss इसका गया। एंड लाइक अब आप देखो सबसे हाईएस्ट पॉइंट हमारा ये था। ओके, इसकी यहाँ पे लिक्विडिटी हंट हो चुकी है। एंड अब फिलहाल अगर आप देखोगे सबसे हाईएस्ट कैंडल हमारी इस लेवल पे है, ये वाली है। ओके, एंड एक चीज याद रखना, कई बार क्या होता है ना, मार्केट्स आपके पेशेंस के साथ खेलता है। आपको जो प्रॉफिट दिखा रहा था, जिसने यहाँ एंट्री ट्रिगर की है, ये एंट्री ट्रिगर की है, अब आप लॉस में दिख रहे हो। कोई बात नहीं, आपको हमेशा अपनी साइकोलॉजी सेट रखनी है, या तो टारगेट या स्टॉप लॉस। एंड बहुत से लोग पूछते हैं रिस्क रिवॉर्ड सबसे बेस्ट क्या है, तो सबसे best risk reward one is to two R R है। वो क्यों है कि इसलिए वो मैं आपको बताऊंगा आगे की वीडियोस में, बट सबसे अच्छा है होता है one is to two. And highest आप कितना भी कर लो, वन इज टू टू से नीचे जाओगे तो आप फिर हमेशा लॉस में ही रहोगे, तो ये चीज़ याद रखनी। तो अभी जैसे हम यहाँ देख सकते हैं सबसे हाईएस्ट कैंडल ये थी। फिलहाल अभी देखते हैं मार्केट यहाँ पे क्या करता है। ओके, एंड अब देखो ये क्या बन चुका है आपका breaker block, like resistance become support. तो इसका कलर मैं थोड़ा अलग कर लेता हूँ। ओके, तो ये था रेजिस्टेंस बिकम सपोर्ट। अब मार्केट क्या कर रहा है, इसका सपोर्ट ले रहा है लाइक बार बार। तो ये आपका एक प्रॉपरली लिक्विडिटी बॉक्स बन चुका है।
अब देखो मार्केट ने क्या करा, पहले उसी लेवल का सपोर्ट सपोर्ट लिया, फिर उसका ही रेजिस्टेंस लेके मार्केट आपका डाउन की तरफ आ चुका है। एंड इसको अगर हम 15 मिनट में देखते हैं लाइक, तो कुछ इस तरीके से मार्केट का बिहेव है, हम प्ले करके देख लेते हैं लाइक। ओके, एंड अभी अगर हम बात करें इधर मार्केट को कहाँ तक हम वॉच कर सकते हैं, मार्केट क्या बिहेव हमारा यहाँ पे कर सकता है, तो लाइक ये जो ऑर्डर ब्लॉक था आपका जो फेल हुआ है, ये वाला फर्स्ट, ये जो ऑर्डर ब्लॉक है ये फेल हुआ है, तो पहला आपका स्टॉप यहाँ लगेगा, बिकॉज जो डिसीजनल पीओआई थी आपकी पीओआई, वो किसमें चेंज हो जाएगा आपका ब्रेकर ब्लॉक में, क्योंकि ये फेल हो चुका है। तो फिलहाल अभी देखते हैं। ओके, तो देखो मार्केट आया, मार्केट ने एक शार्पली रिजेक्शन भी लिया तेईस पिप का, देन फिर ये अगेन फेल हो गया। एंड जो हमारा टारगेट है वो आपको पता है, हमारा टारगेट रहता है ये लो। ओके, एंड आपका रिस्क रिवॉर्ड आप देख लो, आपको जिस हिसाब से आपका रिस्क रिवॉर्ड सही लगता है उस हिसाब से आप अपना रिस्क रिवॉर्ड ले सकते हो। लाइक हमारा रिस्क रिवॉर्ड ये था, तो अगर आप इधर चेक करोगे first one almost twelve R R, second हमारा था एट आर आर, ठीक है, मतलब ट्वेंटी आर आर हमने इस ट्रेड में रिकैप किया। एंड अब कुछ लोग जो होते हैं जिनको लगता है कि ट्रेड पहले क्यों नहीं बताते हैं जब इस लेवल पे आता है, बाद में तो कोई भी बता देता है। कुछ लोगों के दिमाग में ये बात आती है कि बाद में तो कोई भी बार रिप्ले से पढ़ा देता है। बहुत से लोगों के दिमाग में ये बात आती है, बिल्कुल सही आती है, क्योंकि उनको लगता है कि एक्चुअल में स्मार्ट मनी वर्क नहीं करता है। बट अगर बात करें यहाँ पे इस चीज़ की, तो आप अभी ये चीज़ को आपका मैं क्लियर करता हूँ। लाइक ये देखिए, जैसे कि हमारा ग्रुप है, तो आप देख लो ये जो लेवल है मार्केट लाइव चल रहा था, सेम लेवल्स यहाँ पे ड्रॉ थे, 1966.67 का स्टॉप लॉस था, डायरेक्ट एंट्री के लिए लेवल 1964.887 ये लेवल था, एंड यहाँ से हमें ट्रेड करना था। एंड आप देख सकते हो वही लेवल से मार्केट ने रिजेक्शन लिया है, लाइक मार्केट वहाँ नहीं आया, तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि यहाँ पे बाद में बताया जाता है, ये सिर्फ वीडियो में आप लोगों को ताकि क्लियर हो जाए कि एसएमसी में हम किस तरीके से एसएमसी स्ट्रेटेजी का यूज करते हैं, इसलिए बार रिप्ले से आपको बाद में एक्सप्लेन किया जाता है। बट वो ग्रुप में हमारा पहले ही एनालिसिस शेयर होते हैं, तो लाइक ऐसा कुछ नहीं है कि आप लोगों के लिए बाद में है या उनके लिए ऐसा है, ठीक है। एंड आप देख सकते हो यहाँ पे भी प्रॉपर हमारा कुछ इस तरीके से ही जा सकता है। उस दिन आप देखो यहाँ पे पहले लिखा था 1985 से क्या जा सकता है, हमारा यहाँ से बाइंग जा सकता है। एंड जो न्यूज़ का इम्पैक्ट पड़ा था लाइक तो 1985 से ही मार्केट हमारा प्रॉपरली बाय देखे गया था। लाइक जब मार्केट जोन में आया, जोन में आने के बाद प्रॉपरली हमारा बाइंग सेटअप बने थे कुछ इस तरीके से। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, यहाँ पे कुछ भी बाद में नहीं होता है, सब कुछ पहले बता दिया जाता है। ये सिर्फ आप लोगों को एक्सप्लेनेशन के लिए बाद में हम क्या करते हैं, शेयर करते हैं कि जो मार्केट ने मूव किया है वो किस तरीके से यहाँ पे मूव दिया है। तो सेम देख लो, जो हमारा स्टॉप लॉस है 1966.42, जो हमारी एंट्री थी 1964.83, सेम हमारे लेवल्स थे, कोई भी लेवल चेंज नहीं था और किसी को भी कोई बाद में यहाँ पे नहीं बताया, सब कुछ आपको पहले ही यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया गया है। होप आप लोगों को समझ आ रहा होगा मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूँ और जो एसएमसी की स्ट्रेटेजी है हम उससे प्रॉफिट अपना किस तरीके से निकाल सकते हैं। तो फिलहाल आगे बात करें तो अभी हमारा break of structure नहीं हुआ है, यही मेजर डिफरेंस हमारा higher time frame and lower time frame में है, क्योंकि हायर टाइम फ्रेम में आपको कैंडल की क्लोजिंग काफ़ी ज़्यादा मैटर करती है एंड लोअर टाइम फ्रेम में आपको कैंडल की क्लोजिंग मैटर नहीं करती है। जैसे ऐसे स्वीप भी होता तो भी आपका break of structure हो जाता। तो फिलहाल अभी हमें कैंडल की क्लोजिंग मैटर करती है। लाइक जैसे ही कैंडल ने क्लोजिंग यहाँ पर दी, कैंडल ने जैसे आपको यहाँ पे क्लोजिंग दी, आपका क्या हो गया यहाँ पे break of structure. चाहो तो break of structure यहाँ लिख लो, चाहो आप यहाँ लिख लो, ठीक है, क्योंकि break of structure जो हुआ है वो ये वाला कंफर्म हुआ है, तो ये आपका हाई यहाँ पे कंफर्म हो चुका है, सबसे हाई पॉइंट ये वाला। एंड बात करें इसके लो की, तो मार्केट को क्या करना है, इसके इंड्यूसमेंट लेना। तो अभी हम देखते हैं मार्केट क्या करता है यहाँ पे। ओके, तो फिलहाल अगर हम इधर देखें मार्केट अभी हमारा करंट लाइव है गोल्ड का 15 मिनट में, तो ये हम लोगों का यहाँ पे लाइव इंड्यूसमेंट है। अभी अगर ये इंड्यूसमेंट ले लेता है लाइक मार्केट, पहला लेवल आपका सेलिंग के लिए आपके सामने क्रिएट हो चुका है। ओके, एंड क्रिएट होने के बाद लाइक आप देख लो जैसे ये है अभी फिलहाल मार्केट यहाँ से रिजेक्शन ले ले, एक आधा liquidity यहाँ पे क्रिएट कर ले, then इसी इंड्यूसमेंट के पास आके कुल हाई इक्वल लगा ले एक आधा बार, कुछ इस तरीके से बिहेव कर दे लाइक मार्केट यहाँ पे, then फिर आपको यहाँ से एक एंट्री मिल सकती है, ठीक है, ये चीज़ देखना। एंड एक्सट्रीम पे बात करें हम तो एक्सट्रीम पे हमारे पास ऑलरेडी जोन अवेलेबल है जिसने प्रीवियस की liquidity भी स्वीप करी है एंड लाइक आईएफसी जोन भी आपका ये बना हुआ है, तो स्ट्रॉन्ग जोन है, इसको रिफाइन कर सकते हो एंड इससे ऊपर आपके पास प्रॉपर liquidity यहाँ पे अवेलेबल रहेगी। तो ये हमारा गोल्ड का एनालिसिस है। होप आप लोगों को समझ आया होगा इस स्ट्रेटेजी से हम किस तरीके से प्रॉफिट कर सकते हैं और ये कैसे वर्क करती है। तो इसी के साथ जो ये हमारा टॉपिक था यहाँ पे कंप्लीट होता है। हम मिलेंगे आपको अपने नेक्स्ट टॉपिक में एंड आपको नेक्स्ट टॉपिक किस वीडियो पे किस पे चाहिए, आपको जो नेक्स्ट टॉपिक है उस पर कौन सी वीडियो बनानी है तो आप कमेंट्स कर सकते हो। एंड ये टॉपिक यहाँ पे हमारा कंप्लीट होता है।